Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 13th of October 2021. तो गाइज आज है तारीख 13 अक्टूबर 2021 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे, एक बार देख लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करना है आज के इस वीडियो में। आज आप लोगों को काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे इस वीडियो के अंदर। मैंने आर्टिकल्स को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। एक पार्ट का नाम रखा है प्रीलिम्स बूस्टर और दूसरे पार्ट का नाम रखा है मेंस ओरिएंटेड। होगा क्या यहाँ पर प्रीलिम्स बूस्टर के अंदर हम वो आर्टिकल भी डिस्कस करेंगे जो कि छोटे छोटे आर्टिकल्स होते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। मेंस के अंदर हम लोग जैसे पहले आर्टिकल्स डिस्कस करते थे वही वाले होंगे, काफ़ी डिटेल वाले आर्टिकल्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। प्लस यहाँ पर मैं आप लोगों को क्विज भी प्रोवाइड करवाऊंगा अब डेली बेसिस पर। क्विज के साथ साथ मैं आप लोगों को मेन्स आंसर राइटिंग के लिए भी एक क्वेश्चन देने वाला हूँ। तो काफ़ी सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर मैंने ऐड कर दी हैं, एक कंप्लीट पैकेज बना दिया है मैंने इस वीडियो को। ओके, तो आर्टिकल्स क्या क्या डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। सबसे पहले आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इंडिया और यूके ने मिलकर साइन किया है फॉरवर्ड एक्शन प्लान। अब यहाँ पर इससे क्या फायदा होगा दोनों कंट्रीज को, इसके बारे में चर्चा होगी। देन उसके बाद एक आर्टिकल है जहां पर इंडिया और क्रोएशिया ने साथ में हाथ मिला लिया है, किस चीज़ के लिए, मेडिकल सिस्टम के लिए। यहाँ पर जो आयुर्वेदिक मेडिकल सिस्टम है उसको लेकर यहाँ पर दोनों कंट्रीज काम करेंगी। एक तरीके से हमारा जो आयुर्वेदा है वो क्रोएशिया तक पहुंचेगा, फॉरेन कंट्रीज तक पहुंचेगा। तो यहाँ पर इसके बारे में डिस्कशन होगा, एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। देन उसके बाद एक आर्टिकल काफ़ी चर्चा में आपको मालूम होगा, हमारे प्राइम मिनिस्टर लॉन्च करेंगे आज गति शक्ति मास्टर प्लान। तो ये गति शक्ति मास्टर प्लान क्या है, इससे क्या फ़ायदा होने में देखने को मिलेगा, प्लस इसका एम क्या है, ये हम लोग देखेंगे। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। देन उसके बाद एक और आर्टिकल अगेन आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल देखने को मिलेगा। इंडिया यहाँ पर लाइन ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड करवा रखा है किसको, किर्गिस्तान को। अभी यहाँ पे हाल ही में ये देखने को मिला है। तो यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस करने को मिलेंगी कि हम लोग किर्गिस्तान के अंदर किस प्रकार से ये पैसा दे रहे हैं, किस चीज़ के लिए दे रहे हैं, ये सब कुछ यहाँ पर डिस्कशन देखने को मिलेगा। एट द लास्ट यहाँ पर एक डे चर्चा में था काफ़ी ज़्यादा, वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे, तो उसके बारे में भी चर्चा होगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं जो कि हम लोग प्रीलिम्स स्पेसिफिक आर्टिकल्स इनको बोल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मेंस ओरिएंटेड आर्टिकल के अंदर काफ़ी सारे डिटेल में चर्चा करेंगे। एक आर्टिकल जो कि लगातार न्यूज़ में देखने को मिलेगा, आज आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिलेगी चाइना ताइवान के इशू के बारे में। इनका इतिहास क्या है, पूरी हिस्ट्री समझेंगे हम लोग। चाइना ताइवान इशू को एक एक करके हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा चर्चा में है इंडिया का क्या रोल है आज के टाइम पर, चाइना को इस चीज़ को लेकर क्या कंसर्न देखने को मिल रहा है, ये सारी बातें हम लोग यहाँ पर जानेंगे। देन उसके बाद एक रिपोर्ट पब्लिश करी है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने, उस रिपोर्ट का नाम है state of climate service report 2021। Bharat के अंदर यहाँ पर वाटर क्राइसिस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है और आने वाले टाइम पर ये क्राइसिस और ज़्यादा बढ़ जाएंगे, ऐसा यहाँ पर ये रिपोर्ट बताती है।
इसका एनालिसिस अच्छे से करेंगे। देन उसके बाद एक आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा चर्चा में ये देखने को मिलेगा, हाई एम्बिशन एंड कोलिशन करके। यहाँ पर एक ग्रुप है, आप कह सकते हो कि ये जो ग्रुप है बेसिकली इसको अभी हाल ही में इंडिया ने ज्वाइन कर लिया है और ब्रिक्स नेशन में इंडिया एक लौती ऐसी कंट्री बन चुका है जिसने यहाँ पर इस ग्रुप को ज्वाइन किया। इससे होगा क्या फ़ायदा ये भी हम लोग जानने वाले हैं। तो मतलब ये आर्टिकल्स भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त देखने को मिलेंगे। तो बढ़ते हैं आगे। गाइज आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और ये है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, चाहो तो यहाँ पर फॉलो कर लेना। अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय द वे दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ तक पहुंच गए हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, लगभग एक के लाइक तो पहुंचा ही देना, ठीक है, एक हज़ार लाइक तो पहुंच जाने चाहिए, इतना तो सपोर्ट आप कर ही सकते हो। मतलब सिर्फ लाइक करके सपोर्ट दिखाना है, सपोर्ट करने से क्या होता है वीडियो और भी बहुत सारे लोगों तक रीच होती है। तो यहाँ पर देखो मैं एक चीज़ और बता दूँ, इस वीडियो के अंदर लास्ट में क्विज लगा हुआ है, वीडियो को बहुत अच्छे से सुनना है, एक एक चीज़ यहाँ पर इन्फॉर्मेशन जो भी मिलेगी उसको गैदर करनी है, माइंड में कैप्चर करनी है। उसके बाद लास्ट मैंने क्विज लगा रखा है, उस क्विज को सॉल्व करना है। क्विज को सॉल्व करोगे तो उससे पता चल जाएगा कि हाँ मैंने कितने अच्छे से इस वीडियो को सुना है, ठीक है। क्विज कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। आज के कुछ ये क्वेश्चंस हैं, साथ ही साथ मेंस का भी एक क्वेश्चन मैंने तैयार कर रखा है, ये भी मैं आर्टिकल समझाऊंगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप लोग इस मेंस के क्वेश्चन को सॉल्व करना, ठीक है, लिखना, उस कॉमेंट में टाइप कर सकते हो। उसके बारे में काफ़ी सारी आपकी जो ओपिनियन है वो बिल्डअप होता हुआ नजर आएगा। अब फटाफट हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। आपको मालूम होगा हम लोग यहाँ पर करंट इश्यूज के साथ साथ अपना डेली बेसिस पर प्रीवियस डे करंट अफेयर का रिवीजन करते हैं। तो हमने कल ये सारे आर्टिकल्स डिस्कस करे थे, आपको मालूम होगा। और मैंने कल यहाँ पर इन आर्टिकल को डिस्कस करने के बाद आपसे यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस पूछे थे, एक क्विज लगाया था मैंने। तो यहाँ पर उस क्विज के आंसर आप लोग को ये देखने को मिलेंगे। मैंने आपसे पूछा था इंडिया की हैनले पासपोर्ट इंडेक्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ये जो इंडेक्स है बेसिकली इसके अंदर इंडिया का क्या रैंक है, तो इंडिया का यहाँ पर नाइन्टीएथ रैंक देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद दूसरा क्वेश्चन पूछा था हैनले पासपोर्ट इंडेक्स ओरिजिनली किसके द्वारा बनाया गया है, तो वो डॉक्टर क्रिश्चियन एच केलिन है, इनके द्वारा बनाया गया था। उसके बाद मैंने आपसे पूछा था जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है ये कितना ज़्यादा एक्सटेंड करता है, हमारे बेस लाइन से लगभग 200 नॉटिकल माइल्स तक एक्सटेंड करता है। कल मैंने आपको डिटेल में समझाया था इसके बारे में। फिर उसके बाद एक क्वेश्चन मैंने आप लोगों से पूछा था, हमारी जो सरकार है वो अभी क्या कर रही है, फिशिंग वेसल्स का जो रेट है यानी कि जो नाव है उसका रेट 80 लाख से 1.3 करोड़ कर रही है। कौन सी स्कीम के अंडर में काम किया जा रहा था, पाक बे स्कीम के अंडर में काम किया जा रहा था। मैंने कल डिटेल में आपको ये सब समझाया था, पाक बे स्कीम क्या है, क्यों चर्चा में है, क्या विवाद है। उसके बाद नेक्स्ट हमने डिस्कस किया था जो रिवर्स रेपो रेट है वो बेसिकली एक ऐसा रेट है जिसमें जो आरबीआई होता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, वो पैसा बोरो करता है, लेता है कमर्शियल बैंक से। मैंने आपसे पूछा था कौन सा बैंक किससे पैसा लेता है। देन उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट हमने क्वेश्चन ये पूछा था कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 के अंदर भारत की क्या रैंक थी, तो भारत की नाइन्टी फोर्थ रैंक थी। देन उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था जावा गिबॉन, ये जो वाइल्ड पॉपुलेशन है कहाँ पर पाया जाता है, तो ये इंडोनेशिया के जावा आइलैंड पर पाया जाता है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन ये था कि जो कोल है वो बेसिकली यहाँ पर मैंने ये डैश छोड़ा था, ये यहाँ पे मैंने आपसे पूछा था dash is therefore refer to as buried sunshine. Buried sunshine क्या कहलाता है, वो कोल को हम लोग बरीड सनशाइन कहते हैं। ये भी मैंने कल डिस्कस किया था। तो ये सारे क्वेश्चंस थे, इनके आंसर आपको ये देखने को मिलेंगे।
आज का जो सेशन है वो सही से सुनना, फिर उसके बाद आपको और भी क्वेश्चन मिलेंगे आज ये वाले, इनको भी सॉल्व करना है। ओके, तो चलो शुरुआत करते हैं। प्रीलिम्स बूस्टर को स्टार्ट करेंगे। प्रीलिम्स स्पेसिफिक आर्टिकल्स में सबसे पहला आर्टिकल आता है ये वाला। ये आर्टिकल आपका GS paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। नाउ यहाँ पर क्या है ना कि कुछ छोटे छोटे आर्टिकल्स हुआ करते थे जिनको मैं स्किप करता था, मैं सोचता था चलो कोई इंपॉर्टेंस नहीं है फिलहाल, लेकिन मैं अब सोच रहा हूँ कि उनको भी कवर कर दिया करूँ, तो उसी वजह से मैंने यहाँ पर इसके अंदर थोड़ा चेंजेस किए। तो इंडिया और यूके ने मिलकर साइन किया है forward action plan on power. अब यहाँ पर ये क्या है इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इन दोनों ने मिलकर एक पैक्ट साइन कर लिया है। इससे ये लोग काम करेंगे किस चीज़ के ऊपर, रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर। किसके ऊपर, ग्रीन फाइनेंस के ऊपर, ग्रीन एनर्जी के ऊपर। एक तरीके से आप कह सकते हो पोल्यूशन को कम करने के लिए यहाँ पर पूरा का पूरा फोकस करने वाला है इंडिया और यूके। उस बेसिस पर ये इस पैक्ट को साइन किया गया है। अगर हम बात करें जो इनकी मीटिंग हुई है उसके अंदर डिस्कशन क्या क्या हुआ, डिस्कशन में सबसे पहली चीज़ ये रखी गई कि जो दोनों कंट्रीज हैं उनके बीच में कुछ टॉपिक्स कवर करे गए थे। वो टॉपिक्स कौन कौन से थे, जैसे कि एनर्जी स्टोरेज, स्मार्ट ग्रिड, मतलब स्मार्ट ग्रिड हम लोग किस प्रकार से जो एक तरीके से पोल्यूशन उसको कम कर सकते हैं, हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को कैसे रिन्यूएबल एनर्जी से जनरेट कर सकते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे डेवलप कर सकते हैं, चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे बढ़ा सकते हैं, ग्रीन हाइड्रोजन को हम लोग कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, इन सारे टॉपिक्स को कवर किया गया था इस मीटिंग के अंदर। मतलब ओवरऑल अगर हम बात करें, एक क्रक्स देखें इस पूरे डिस्कशन का, तो क्रक्स ये रखा गया कि किस प्रकार से हम लोग अपनी रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर ग्रोथ कर सकते हैं। रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर हम लोग ग्रोथ इस प्रकार से भी कर सकते हैं कि एक तरफ से इन्वेस्टमेंट भी किया जाए। तो ये सब डिस्कशन हुआ है दोनों कंट्रीज के बीच में, इसी जब ये पैक्ट साइन किया गया इसी चीज़ के दौरान, ठीक है, मैंने आपको ये बता दिया। उसके बाद इन्होंने और भी फोकस रखा अलग अलग एरिया के ऊपर। इनका फोकस ये भी था रिन्यूएबल एनर्जी के साथ साथ आप देख पाओगे जैसे सोलर एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हो गया, या फिर ऑल्टरनेटिव फ्यूल्स हो गया। इनके ऊपर डिस्कशन किया गया कि हम लोग इन चीज़ों की ग्रोथ आगे बढ़ा सकते हैं। देखो होगा क्या, आज के टाइम पर हम लोग पेट्रोल डीजल इनका इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे पोल्यूशन काफ़ी हद तक देखने को मिलता है। अब यहाँ पे पोल्यूशन हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, और ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने से यहाँ पर क्या हो रहा है, हमारा पूरा का पूरा अर्थ जो है वो गर्म होता हुआ नजर आ रहा है। और इसी प्रकार से आगे चीज़ें चलती रहेंगी तो मानव के लिए एक बहुत बड़ा खतरा देखने को मिलेगा, हमारी फ्यूचर जनरेशन काफ़ी हद तक खतरे में देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर इन सब चीज़ों से बचने के लिए हम लोग आज के टाइम पर फोकस कर रहे हैं अपने ग्रीन एनर्जी के ऊपर। तो ये डिस्कशन किया गया इंडिया और यूके को साथ में मिलकर, इंडिया और यूके ने मिलकर यहाँ पर अपना जो भी डिस्कशन रखा है वो इन चीज़ों के अंदर रखा। प्लस यूएन ने अपना अनाउंसमेंट भी कर दिया कि लगभग 1.2 बिलियन डॉलर्स यहाँ पर ये आ, मतलब इन्वेस्टमेंट करेगा ग्रीन एनर्जी के अंदर, रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर। तो कुछ पैसों का अनाउंसमेंट भी किया गया, इंडिया के साथ मिलकर यहाँ पर पैसा खर्चा जाएगा, इंडिया के साथ मिलकर कोलेबरेट करेगा, हम लोग ग्रीन हाइड्रोजन को साथ में मिलकर बनाएंगे, उसके लिए यहाँ पर यूके ने कुछ अमाउंट अनाउंस किया है इस पर्टिकुलर मीटिंग में। तो ये आप लोग ध्यान रख सकते हो, ठीक है। तो ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है, तो ग्रीन हाइड्रोजन एक तरीके से हम लोग क्लीन रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी और वाटर को इस्तेमाल करा जाता है, वाटर के अंदर इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है। आप कह सकते हो यहाँ पर वाटर को इलेक्ट्रोलिसिस के माध्यम से क्या करते हैं हम लोग, वाटर के अंदर से जो हाइड्रोजन है उसको अलग कर देते हैं, ऑक्सीजन को अलग कर देते हैं। फिर उसके बाद आप कह सकते हो हम लोग इसी हाइड्रोजन को स्टोर कर लेते हैं और फिर उसके बाद स्टोर करने के बाद वो हाइड्रोजन अपनी जगह पर पहुंचा दिया जाता है, जिसको हम लोग ग्रीन हाइड्रोजन बोलते हैं। ओके, तो आपको ध्यान रखना है वाटर में से यहाँ पर इस हाइड्रोजन का प्रोडक्शन किया जाता है, लेकिन प्रोडक्शन करने के बीच में एक प्रोसेस आता है जिसको हम लोग इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस बोलते हैं। ओके, ठीक है, तो यहाँ पर आप कह सकते हो एक तरफ से इलेक्ट्रिसिटी आएगी, एक तरफ से वाटर डाला जाएगा और इस वाटर को यहाँ पर एक तरीके से इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस के अंदर लाया जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी के माध्यम से यहाँ पर वाटर को अलग किया जाएगा, वाटर में से ऑक्सीजन अलग कर दी जाएगी, हाइड्रोजन अलग कर दिया जाएगा और इसको यहाँ पर कलेक्ट कर लिया जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आप देख पाओगे इससे पोल्यूशन वगैरह होता नहीं है, एक अच्छा मेथड है हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करने का। तो ये मेन फोकस रखा गया है। अभी यहाँ पर इंडिया और यूके मिलकर इन्हीं एक तरीके से ग्रीन हाइड्रोजन का प्रोडक्शन बढ़ाने वाले हैं, ये मेन फोकस रखा गया है। तो एक छोटा सा आर्टिकल था लेकिन ज़बरदस्त आर्टिकल था, जहां पर भी आपने अपने इंटरनेशनल रिलेशंस के नोट्स बना रखे होंगे वहां पर आप लोग अपना ये पॉइंट ऐड कर सकते हो। Second article again GS paper two polity के point, sorry GS paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहां पर बात करी गई है इंडिया और क्रोएशिया के बारे में। अभी हमने बात करी थी इंडिया और यूके के बारे में, अब इंडिया और दूसरी कंट्री है क्रोएशिया, दोनों ने मिलकर हाथ मिला लिए हैं, हैंड्स ज्वाइन कर लिए हैं। किस चीज के लिए? यहां पर दोनों कंट्रीज मिलकर रिसर्च करेंगी ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम के अंदर। ट्रेडिशनल मेडिसिन क्या है, जैसे आयुर्वेदा मेडिसिन के बारे में यहां पर बात की गई है। तो इंडिया ने हाथ मिलाए हैं क्रोएशिया के साथ, साथ ही साथ एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है कि इंडिया और क्रोएशिया मिलकर रिसर्च करेंगे, डेवलपमेंट करेंगे इंडिया की ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम्स के अंदर। जो आयुर्वेदा है बेसिकली इसको यूरोप के अंदर प्रमोट किया जाएगा। इंडिया का आयुर्वेदा का कॉन्सेप्ट यूरोप के अंदर लेकर जाया जाएगा, वहां से ग्रो किया जाएगा। नाउ क्रोएशिया की लोकेशन क्या है, तो यहां पर आप देख पाओगे ये है हमारा महान भारत, और उसके बाद यहां पर आप देख पाओगे इंडिया के कंपैरिजन में आप देख पाओगे यहां पर आपको ये छोटा सा क्रोएशिया देखने को मिल पाएगा। क्रोएशिया का थोड़ा सा हम लोग जूम करते हैं मैप में, तो क्रोएशिया यहां पर देख पाओगे कैपिटल है जागरेब, देन उसके बाद इसकी जो आसपास की कंट्रीज हैं वो है स्लोवेनिया, इटली, हंगरी, सर्बिया और बोस्निया और हेजरगोविंदा। तो यहाँ गोविना, तो यहाँ पर आप देख पाओगे अलग अलग कंट्रीज है जो कि क्रोएशिया के साथ बाउंड्रीज को शेयर करती हैं। इधर आपको गल्फ ऑफ वेनिस देखने को मिलेगा और इधर जब आप क्रोएशिया के अंदर एंटर करोगे, सॉरी इधर साइड से जब एंटर करोगे तो इधर एड्रियाटिक सी आपको देखने को मिलता है। तो ये इसके बारे में आप लोग एक आइडिया रख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर कुछ हाईलाइट्स देखते हैं क्या क्या डिस्कशन हुआ है। देखो यहाँ पर जो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष है, इन्होंने क्या करा, एक एग्रीमेंट साइन किया। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने एग्रीमेंट साइन किया किसके साथ, क्रोएशिया की हील मिनिस्ट्री के साथ। और दोनों मिलकर कोलेब्रेशन करेंगे, दोनों मिलकर साथ में काम करेंगे इंडियन ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम के ऊपर। जो इंडिया का आयुर्वेदा सिस्टम है इसको प्रमोट किया जाएगा आगे यूरोप के अंदर। क्रोएशिया के अंदर यहाँ पर इस आयुर्वेदा के सिस्टम के ऊपर और रिसर्च करी जाएगी। प्लस इस एग्रीमेंट के अंदर जो दोनों कंट्रीज़ हैं ये आपस में मिलकर और भी अकेडमिक एक्टिविटीज़ भी चलाने वाली हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आयुर्वेद को प्रमोट करने की बात की गई है। अब क्वेश्चन यह है कि ये जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है इससे फ़ायदा क्या होता हुआ नजर आएगा, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो देखो ये जो एग्रीमेंट है ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट साबित होगा। पहली चीज़ तो इंडिया और क्रोएशिया या फिर यूरोपियन कंट्रीज़ के रिलेशंस काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। दूसरा, भारत का जो ये पुराना मेडिसिन सिस्टम है, भारत का जो ये आयुर्वेदिक सिस्टम है, ये यूरोपियन नेशंस में पहुंचेगा। इससे हमारे जो रिलेशंस है वो प्रमोट हो रहे हैं, मैंने आपको बताया। प्लस भारत की मेडिकल एजुकेशन बाहर पहुंच रही है। प्लस उसके बाद यहाँ पर और भी आपको वेरियस एक तरीके से कोलेब्रेशंस देखने को मिल जाएंगे बाकी सारी कंट्रीज़ के अंदर। इससे हमारे रिलेशंस ही ग्रो करेंगे, तो ये एक इंपॉर्टेंस इसका देखने को मिल जाएगा। नाउ यहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको आप लोग ऐड कर सकते हो अपने नोट्स के अंदर। जब भी आप लोग इंडिया और क्रोएशिया के रिलेशंस पढ़ोगे, ठीक है, कोई सी भी बुक से आप जब भी पढ़ोगे तो ये चीज़ें आपको मिलेंगी मिलेंगी उस बुक के अंदर। वो चीज़ें क्या क्या हैं? सबसे पहली चीज़, इंडिया और क्रोएशिया लगभग साथ में दोस्त बने हुए हैं बहुत लंबे समय से। जब से यहाँ पर जो युगोस्लाविया हुआ करता था, पहले यहाँ पर ये युगोस्लाविया पूरा एक कंट्री हुआ करता था, युगोस्लाविया अलग अलग टुकड़ों में टूटा था, आपको मालूम होगा ये छह नई कंट्रीज के अंदर टूटा था। तो युगोस्लाविया डिसइंटीग्रेट हुआ छह नई कंट्रीज के अंदर। ध्यान से सुनते रहना क्योंकि आगे आपको क्विज सॉल्व करना है। छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आपसे पूछी गई है क्विज के अंदर, तो मैंने इस वजह से छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन पूछी है ताकि आप लोग कितने अच्छे से सुन रहे हो उसकी टेस्टिंग की जा सके, ठीक है। तो युगोस्लाविया टूटा था छह नई कंट्रीज के अंदर, कब? नाइनटीन नाइंटीज़ के आसपास। और यहाँ पर कुछ कॉन्फ्लिक्ट चले थे, पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट चले थे, उसकी वजह से यहाँ पर ये टूट गया था। और छह नई कंट्रीज कौन कौन सी निकल कर आई थी? एक आई थी बोस्निया एंड हेर्जेगोविना, उसके बाद मैसेडोनिया, उसके बाद मॉन्टेनेग्रो, सर्बिया, क्रोएशिया और स्लोवेनिया, जो कि मैंने अभी आप लोगों को यहाँ पर दिखाया था। ये आपको ये कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी। कुछ ये कंट्रीज हैं, इनके पूरा का पूरा युगोस्लाविया कहलाता था, लेकिन ये टूट कर अलग अलग कंट्रीज के अंदर निकल कर आया। तो क्रोएशिया आप कह सकते हो, क्रोएशिया के रिलेशंस भारत के साथ तब से ही बहुत ज़्यादा अच्छे थे, नाइनटीन नाइंटीज़ से हमारे रिलेशंस काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, ये आप लोगों को याद रखना है। जो क्रोएशिया कंट्री है बेसिकली ये आज के टाइम पर मेंबर है यूरोपियन यूनियंस की, और उसके बाद नाटो की मेंबर आपको देखने को मिलेगी। ये कंट्री एक गेटवे है यूरोप के अंदर, एड्रियाटिक कोस्ट लाइन से यहाँ पर इसका एक गेटवे देखने को मिलता है। एड्रियाटिक सी कहाँ पर है मैंने भी आप लोगों को मैप में दिखाया था, तो उसके बारे में एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे बात करी गई है हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी लॉन्च कर रहे हैं पहला गति शक्ति मास्टर प्लान। अब इस मास्टर प्लान का क्या होगा फायदा, इसके बारे में हम बात करेंगे। न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में, सॉरी यहाँ पर हाल ही में इसके बारे में अनाउंसमेंट हो चुका है, लेकिन 13 अक्टूबर को ये लॉन्च किया जाएगा। आज यहाँ पर इसको लॉन्च करने की बात की गई है, किसको? प्रधानमंत्री गति शक्ति को। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि आज लॉन्च करेंगे प्रधानमंत्री गति शक्ति को। ये बेसिकली एक नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर प्लान होने वाला है। अब आप नाम से समझ गए होंगे, हमारे कंट्री के अंदर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको और रैंप अप करने के लिए, उसको बढ़ाने के लिए यहाँ पर ये मास्टर प्लान लाया गया है। तो इसके बारे में आपको आइडिया रखना है। अब इस मास्टर प्लान के अंदर होगा क्या, इसका मकसद क्या है, वो एक एक करके जानेंगे। देखो इस मास्टर प्लान में होगा लगभग 16 मिनिस्ट्रीज और 7 कोर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर।
साथ में मिलकर काम करेंगे। ये साथ में एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर आएंगे, साथ में इनका मेल मिलाप होगा, साथ में मिलने के बाद ये लोग आपस में मिलकर क्लियरेंस रखने के बाद यहाँ पर ये काम करने वाले हैं, वो इसके अंदर बताया गया, ठीक है। तो मतलब इस बेसिकली क्या होगा, इस मास्टर प्लान के अंदर बहुत सारी मिनिस्ट्रीज, बहुत सारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर कोर सेक्टर है वो मिलकर काम करेंगे। एक तरीके से जो भी हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप करेंगे। इस प्लान का मेन मकसद यही है कि भारत के अंदर जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्पिटिटिव बना सकें। साथ ही साथ हम लोग जो लॉजिस्टिक्स है, लॉजिस्टिक जो कॉस्ट लगती है उसको हम लोग कम कर सकें। लॉजिस्टिक कॉस्ट मतलब यहाँ जहाँ से प्रोडक्शन हो रहा है, प्रोडक्शन होने के बाद यहाँ पर आप कह सकते हो जो गुड्स है वो ट्रांसपोर्ट किया जाता है कस्टमर के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पर कस्टमर तक वो गुड्स पहुँचता है तो वो जो लॉजिस्टिक कॉस्ट लगती है ना बेसिकली उसको कम से कम करने की बात की गई है। सप्लाई जो यहाँ पर लॉजिस्टिक कॉस्ट कम होगा तो सप्लाई बढ़ेगा, इसके साथ साथ हम लोगों का जो प्रोडक्ट है वो और ज़्यादा एक तरीके से ग्रो करता हुआ नजर आएगा। साथ ही साथ यहाँ पर मेन मकसद रखा गया है कि हम लोग अपने पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करेंगे। तो ये जो जितनी भी मिनिस्ट्रीज होंगी या जितने भी कोर सेक्टर होंगे ये आपस में मिलकर इन चीज़ों के ऊपर फोकस रखने वाले हैं। दूसरी चीज़, भारत के अंदर लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रो होगा। तीसरी चीज़ यहाँ पर यह देखने को मिलेगा कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती हुई नजर आएंगी, यानी रोजगार के लिए काफ़ी सारे आपको यहाँ पर अवसर देखने को मिलेंगे, ठीक है। यूथ के लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ निकलेंगी। प्लस उसके बाद यहाँ पर जब भारत के अंदर इन्वेस्टमेंट के ऊपर हम इतना काम कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर इतना काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर बहुत सारा इन्वेस्टमेंट भी आएगा, लोग इन्वेस्ट भी करेंगे, इसके अंदर इन्वेस्टमेंट आएगा। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इन्वेस्टमेंट आने की वजह से हमारी चीज़ें ग्रो भी होंगी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, लोगों के पास पैसा आएगा, लोगों के पास पैसा आएगा, लोग मार्केट में खरीदेंगे कुछ ना कुछ सामान, उससे डिमांड बढ़ेगी, हमारी इकोनॉमी के अंदर ओवरऑल यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिल सकती है। ओके, तो ये इसके अंदर बात करी गई है। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर डिस्कस किया गया है, इंडिया ने एग्री किया कि हम लोग 200 मिलियन डॉलर्स का लाइन ऑफ क्रेडिट सपोर्ट देंगे किर्गिस्तान को। यहाँ पर इतना पैसा अमाउंट यहाँ पर प्रोवाइड करवाने की बात की है किसको, किर्गिस्तान को। यहाँ पर आप देख पाओगे ये पिक्चर है, हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, इन्होंने यहाँ पर बातचीत करी है वहाँ के मिनिस्टर के से। उसके बाद आप कह सकते हो इन्होंने अप्रूव कर दिया है कि लगभग 200 मिलियन का लाइन ऑफ क्रेडिट सपोर्ट देंगे हम लोग किर्गिस्तान को। अब किर्गिस्तान ये पैसा क्या करेगा, तो अपने डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स में यहाँ पर ये पैसा लगाएगा, अपने विकास के लिए जो भी प्रोजेक्ट हैं उनके ऊपर यहाँ पर ये पैसा लगाने वाला है किर्गिस्तान। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। नाउ ये जो लाइन ऑफ क्रेडिट है, ठीक है, इसको एग्री किया गया एक मीटिंग में, और ये मीटिंग चल रही थी हमारे external affair minister S Jaishankar साहब थे, साथ ही साथ किर्गिज के फॉरेन मिनिस्टर रुसलन काजाकबेव थे। इन दोनों के बीच में यहाँ पर ये मीटिंग चल रही थी बिश्केक में, वहाँ पर ये कुछ सारा डिस्कशन किया गया। साथ ही साथ यहाँ पे बोला जा रहा है अभी और भी बातचीत होनी बाकी है। साथ ही साथ जयशंकर साहब एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये और भी बातचीत एक तरीके से करें, जो वहाँ के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं प्लस वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर हैं उनसे भी यहाँ पर डिस्कशन करें। इनका मेन मकसद यही है। साथ ही साथ अगर हम बात करें इंडिया और किर्गिस्तान के रिलेशन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। भारत के बहुत सारे स्टूडेंट्स वहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। अगर हम बात करें इंडिया इंडिया और किर्गिस्तान के रिपब्लिक रिलेशंस के बारे में, इनके रिलेशंस के बारे में एग्जैक्टली, तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कि इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो रिलेशंस है बेसिकली वो बहुत लंबे समय से आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छे से चल रहे हैं, ठीक है। मतलब ज़्यादातर रोल इसका ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में देखने को मिला। नाइनटीन नाइन्टीज़ में आप कह सकते हो काफ़ी यहाँ पर रिलेशंस इनके ग्रो हो रहे थे।
इंडिया ने यहाँ पर आप कह सकते हो कि एक तरीके से जो कजाकिस्तान है इसके इंडिपेंडेंस को रिकग्नाइज किया, इसके इंडिपेंडेंस को एक पहचान दी थी। क्योंकि हुआ क्या था, जो किर्गिस्तान है ये भी टूट के निकला था कहाँ से, जैसे यहाँ पर क्रोएशिया युगोस्लाविया से टूट के निकला था, वैसे किर्गिस्तान टूट के निकला था सोवियत यूनियन से। आपको मालूम होगा यूएसएसआर ये डिसॉल्व हुआ था 1992 में, ठीक है। तो उसके बेसिस पर यहाँ पर कजाकिस्तान इंडिपेंडेंट बना। तो आप कह सकते हो यहाँ पर कजाकिस्तान अपने आप में एक इंपॉर्टेंट कंट्री है। तो इंडिया ने भी यहाँ पर इसको हाथों हाथ रिकग्नाइज कर लिया था कि यहाँ एक कंट्री है। अगर हम बात करें पिछले कुछ सालों के अंदर इंडिया लगातार काम कर रहा है कजाकिस्तान के साथ मिलकर, इंडिया लगातार यहाँ पर आप कह सकते हो काम कर रहा है इनकी कॉमर्स और स्ट्रेटेजिक टाइज को इंक्रीज करने में, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर और क्या बताया गया, ये आप लोग देख पाओगे कि एक सेकेंड, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कजाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, कजाकिस्तान किर्गिस्तान दोनों के साथ ही रिलेशन के बारे में बात हो रही है। इंडिया के रिलेशन किर्गिस्तान के साथ अच्छे तो हैं ही, साथ ही साथ कजाकिस्तान के साथ भी काफ़ी अच्छे रिलेशंस देखने को मिलेंगे। ये इस आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया है। कजाकिस्तान बिल्कुल सटा हुआ है किर्गिस्तान से, ज़रा सा पास में ही है। नीचे आपको किर्गिस्तान देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आपको कजाकिस्तान देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो कजाकिस्तान है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा, सेंट्रल एशिया के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ इंडिया का जो रिलेशन है वो किर्गिस्तान के साथ कजाकिस्तान दोनों कंट्रीज़ के साथ काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिलेंगे। कमर्शियल टाइज काफ़ी अच्छे हैं क्योंकि इन कंट्रीज़ के अंदर आपको मिनरल रिजर्व्स, नेचुरल गैस ऐसी चीज़ें बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलती हैं, ऑयल बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है। तो इसके लिए यहाँ पर इंडिया का एक अच्छा एक रोल होना यहाँ पर, साथ ही साथ इंडिया के रिलेशन यहाँ पर अच्छा होना, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले करता है। इसके बारे में आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल में बात करी गई है वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे के बारे में। तो वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे अभी सेलिब्रेट किया गया 10 अक्टूबर को। तो 10 अक्टूबर हर साल यहाँ पर आप कह सकते हो ये वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे को हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। यहाँ पर बेसिकली मेन मकसद क्या है, जो एक तरीके से लोगों की मेंटल हेल्थ है उसको लेकर यहाँ पर एक तरीके से ये डे मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि यहाँ पर आप लोग देख पाओगे आज के टाइम पर क्या हुआ है, कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारे लोगों की जो मेंटल हेल्थ है उसके ऊपर एक बहुत बुरा प्रभाव पड़ा है, बहुत बुरा इंपैक्ट पड़ा है, है ना, कोरोना की वजह से। तो इस चीज़ को आपकी बार ये डिनोट करता है। तो हर बार यहाँ पर फोकस ये रखा जाता है कि जो लोगों की मेंटल हेल्थ है वो बिल्कुल सही रहे, ठीक है। उसकी वजह से हम लोग इस मेंटल हेल्थ डे को एक तरीके से ऑब्जर्व करते हैं, जो एक तरीके से लोगों की हेल्थ अच्छी रहे, मेंटल हेल्थ अच्छी रहे, इसको हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। इस दिन को सबसे पहली बार ऑब्जर्व किया गया था 1992 में, आप लोगों को ध्यान रखना है। ये इनिशिएटिव है world federation for mental health का। तो 1992 में सबसे पहली बार इसको ऑब्जर्व किया गया था। सिर्फ और सिर्फ तारीख याद रखना है इसका और कुछ याद नहीं रखना है, ठीक है। ज़्यादा कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने सिर्फ और सिर्फ लगा दिया इस आर्टिकल को क्योंकि चर्चा में था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं हम लोग अपने मेंस ओरिएंटेड आर्टिकल के ऊपर। अब यहाँ पर आप देख पाओगे मेंस के पर्सपेक्टिव से जो सबसे पहला आर्टिकल है वो इंटरनेशनल न्यूज़ आएगी, और आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी आर्टिकल आते हैं वो हमारे जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं।
ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट होगा, इसको अच्छे से सुनना और मेंस के पर्सपेक्टिव से आपसे एक क्वेश्चन भी पूछा गया है, उसका आंसर आप लोग को देना है। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे चाइना और ताइवान के इशू को लेकर। देखो इन दोनों कंट्रीज़ का जो इशू है आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। चाइना ताइवान का जो रिलेशनशिप है वो पिछले सालों के अंदर काफ़ी हद तक बेकार हुए हैं, लेकिन अब यहाँ पर कुछ दिन पहले एक ऐसी घटना हुई है जहाँ पर क्या करा, ताइवान और चाइना के जो रिलेशन है ये लगभग पिछले 40 साल में इतने ख़राब नहीं हुए जितने अब यहाँ पे ख़राब हुए हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसमें इसलिए है क्योंकि न्यूज़ में इस वजह से है क्योंकि चाइना ने क्या करा, जो भी अपने मिलिट्री एयरक्राफ्ट्स हैं, अपने इसने मिलिट्री एयरक्राफ्ट्स ताइवान के ऊपर एयर डिफेंस जोन से निकाल दिए हैं। ताइवान का जो एयर डिफेंस जोन है, आप कह सकते हो ताइवान के ऊपर यहाँ पर अपने मिलिट्री एयरक्राफ्ट उड़ाए हैं। यहाँ पर आपको चाइना देखने को मिलेगा, इधर आपको ये ताइवान देखने को मिलेगा। तो अपने मिलिट्री एयरक्राफ्ट ताइवान के ऊपर से उड़ा दिए और यहाँ पर ताइवान कुछ नहीं कर पाया। तो इन दोनों कंट्रीज़ की इतिहास को हम कवर करेंगे, ये विवाद क्या है, कितने लंबे समय से आपको ये विवाद देखने को मिलेगा। ठीक है, तो चाइना और ताइवान का बैकग्राउंड कॉन्फ्लिक्ट है क्या एग्जैक्टली? सबसे पहला पॉइंट, चाइना और ताइवान सेपरेट हो चुके थे एक सिविल वॉर में। क्या हुआ क्या था, चाइना के अंदर एक सिविल वॉर हो गई थी। देखिए यहाँ पर मुझे एग्जैक्टली नाम याद आ रहा है, मैं आपको बता देता हूँ फिलहाल। ठीक है, आ, क्या हुआ था, एक लीडर चलते थे वहाँ पर चाइना के अंदर, एक बहुत पुराने लीडर एक तरीके से चल रहे थे, मान लो ये नाम मान ले रहे हैं, अभी मुझे याद नहीं आ रहा, मैं आपको बता दूंगा। तो साथ ही साथ क्या हुआ, ये लीडर काफ़ी लंबे समय से रहे, काफ़ी लंबे समय से चाइना के ऊपर शासन कर रहे थे। ठीक है, अब हुआ क्या, जब लंबे समय से शासन कर रहे थे तो चाइना के अंदर जो भी लोग थे, जो कि वहाँ पे पीपल थे, वो अगेंस्ट में हो गए कि यार कब बदलेगा ये इंसान, लंबे समय से शासन कर रहा है। ठीक है, तो होता क्या है, कुछ टाइम बाद क्या होता है, माओ ज़ेडोंग, आपको मालूम हुआ कम्युनिस्ट विचारधारा वाले माओ ज़ेडोंग जो है यहाँ पर ये निकल कर आते हैं, ये यहाँ पर लीडर के तौर पर निकल कर आते हैं। और इससे क्या होता है, चाइना की आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन माओ ज़ेडोंग को सपोर्ट करती है और माओ ज़ेडोंग को लीडर बनाती है। कहाँ पे, यहाँ पर आप कह सकते हो कम्युनिस्ट चाइना का, यहाँ पर इनकी जो एक तरीके से सोच है वो कम्युनिस्ट विचारधारा देखने को मिलती है। तो माओ ज़ेडोंग यहाँ पर निकल कर आते हैं, उभर कर निकल कर आते हैं। अब इससे क्या होता है, चाइना की आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन लगभग आप कह सकते हो माओ ज़ेडोंग को सपोर्ट में आ जाती है और बाकी पंद्रह से बीस लाख लोग यहाँ पर इस व्यक्ति के सपोर्ट में आते हैं। तो क्या होता है, ये जो व्यक्ति है ये एक पॉलिटिकल पार्टी चलाया करता था, केपीटी करके एक पॉलिटिकल पार्टी हुआ करती थी, उस पार्टी को चलाया करता था। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी। अब हुआ क्या, माओ ज़ेडोंग जब यहाँ पर बढ़ा, माओ ज़ेडोंग का शासन तेज़ी से बढ़ने लगा, यहाँ पर सब लोग सपोर्ट करने लगे, तो माओ ज़ेडोंग वाले लोगों ने और इन लोगों ने मिलकर इनको मार वार के भगा दिया यहाँ से। और ये लोग जब निकल कर भागे, ये जो केपीटी पॉलिटिकल पार्टी के लोग हैं यहाँ से निकल कर भागे, कहाँ पर, ताइवान के अंदर। ठीक है, ताइवान में ये लोग भाग कर ताइवान में ही एक तरीके से शिफ्ट हो गए। तो आप कह सकते हो कि ताइवान के अंदर जो लोग हैं वो चाइना वाले हैं, बिल्कुल आपको देखने को मिलेगा। ताइवान एग्जैक्टली पहले चाइना का ही पार्ट हुआ करता था, ये भी चीज़ सुन लो। ठीक है, चाइना की पार्ट ही हुआ करता था, लेकिन हुआ क्या था, जापान ने इसके ऊपर कब्जा कर लिया था। जापान ने लगभग मुझे एटीन लगभग 1895 के आसपास की यहाँ पर आपको ये वॉर्स देखने को मिलेंगी। जापान ने एक तरीके से क्या करा, ताइवान के ऊपर कब्जा कर लिया था। जापान उस समय बहुत ज़्यादा पावरफुल कंट्री हुआ करता था। ताइवान के साथ साथ कुछ एरियाज जापान चाइना के यहाँ के कब्जा कर रखा था, plus South Korea North Korea वाले एरियाज को भी यहाँ पर जापान ने कब्जे में कर रखा था। जा, जापान बहुत पावरफुल था उस समय। हुआ होता क्या है, अब यहाँ पे पावरफुल तो था, लेकिन यहाँ पर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर यहाँ पर देखने को मिलती है। फिर उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख पाओगे जापान के अंदर बॉम्ब गिरते हैं, न्यूक्लियर बॉम्ब। कौन गिराता है? अमेरिका न्यूक्लियर बॉम्ब गिराता है जापान के अंदर। और वो बॉम्ब कौन से कहाँ कहाँ पर गिरते हैं? हिरोशिमा नागासाकी में, जहाँ पर अभी भी इफेक्ट देखने को मिलता है। इसके बाद जापान शांत होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, जापान के जैसे ही अंदर यहाँ पर बॉम्ब गिरते हैं ये वाले, जापान यहाँ ताइवान से हट जाता है पीछे। ताइवान से जैसे यहाँ पर ये पीछे हटता है तो यहाँ पर आप कह सकते हो जो लोग हैं वापस से आप देख पाओगे चाइनीज़ वाले लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे। एक तरीके से केपीटी पॉलिटिकल पार्टी आपको ये देखने को मिल जाएगी यहाँ पर। और उसके बाद आप कह सकते हो कि यहाँ पर एग्जैक्टली ये कह सकते हो अमेरिका जो है ना ताइवान को किसको सौंप गया था, चाइना को सौंप के चला गया था, ठीक है। यहाँ पर जापान के ऊपर हमला करके यहाँ पे ताइवान जो है, ताइवान जो कंट्री है अमेरिका सॉरी चाइना को सौंप कर चला गया। और इनफैक्ट ये पहले भी चाइना का पार्ट ही हुआ करता था, लेकिन चाइना का पार्ट आप फिर से ये देखने को मिलेगा बन जाता है। लेकिन फिर क्या होता है, फिर से यहाँ पर जो लोग हैं वो एक तरीके से आपको अलग तरीके से बिहेव करते हुए नजर आते हैं। आज के टाइम पर रिलेशन जो है ताइवान और चाइना के काफ़ी हद तक खराब हो चुके हैं। आप लगातार न्यूज़ अगर कवर कर रहे हो तो मैं भी डिस्कस करता रहता हूँ द हिंदू में, बाकी सारे जो वीडियो आते हैं उसके अंदर भी। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे हो क्या रहा है, बहुत सारे इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं। आज के टाइम पर ताइवान जो है काफ़ी अपनी रिकॉग्निशन बना चुका है। देखो हो क्या रहा है, बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं, देखो बहुत सारी कंट्रीज़ ताइवान को रिकॉग्नाइज करती हैं, बहुत सारी कंट्रीज़ ताइवान को रिकॉग्नाइज नहीं करती हैं, ठीक है। क्योंकि चाइना बोलता है ये हमारा ही पार्ट है, ठीक है। इस वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो इसका जो नाम है एक तरीके से इसको रिपब्लिक ऑफ चाइना भी बोला जाता है। तो चाइना एक तरीके से कहता है ये ताइवान हमारा पार्ट है, लेकिन ताइवान कहता है हम किसी का पार्ट नहीं है, हम एक सॉवरन कंट्री है, ठीक है, हम एक सॉवरन स्टेट है, ताइवान ऐसा बोलता है। तो इसी वजह से बहुत सारी कंट्रीज़ तो ताइवान को रिकग्नाइज करती हैं, लेकिन बहुत सारी कंट्रीज़ ताइवान को रिकग्नाइज नहीं करती हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। इंडिया भी यहाँ पर ताइवान को रिकग्नाइज नहीं करता है, ठीक है, एक ही चाइना मानता है। तो ये आप देख पाओगे, ये सारा इशू देखने को मिला है। I hope आपको हिस्ट्री कवर कवर करी है मैंने, जो समझ में आ गई होगी कि यहाँ एग्जैक्टली क्या क्या हुआ है और क्या क्या इशूज़ इनके बीच में देखने को मिल रहे हैं। तो एक सिविल वॉर हुआ था 1949 में। अब उस सिविल वॉर के तहत यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि एक तरीके से वहाँ पर बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट क्रिएट हुआ, और डिस्प्यूट क्रिएट होने के बाद जो चाइना है, चाइना ने कंसीडर किया Taiwan part of its territory, मतलब कि चाइना ने यहाँ पर बोल दिया था जो ताइवान का ताइवान है बेसिकली वो यहाँ पर चाइना का पार्ट है। और ताइवान के लीडर क्या बोलते हैं, ताइवान के लीडर बोलते हैं ताइवान एक सॉवरेन स्टेट है, ताइवान किसी का पार्ट नहीं है। आप देख पाओगे ये लगातार डिस्प्यूट चलता रहता है, 1949 में डिस्प्यूट चलता है, उसके बाद आता है 1980s का समय। 1980s में चाइना एक सीधा सीधा फॉर्मूला दे देता है। चाइना यहाँ पर बोलता है ताइवान से, देखो यहाँ पर आपको अगर अलग रहना है तो यहाँ पर आपको एक चीज़ अपनानी होगी, one country two system. One country two system मतलब ये चाइना ताइवान एक ही है। जैसे यहाँ पर चाइना को हम लोग बोलते हैं पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, है ना, और ताइवान को बोलते हैं रिपब्लिक ऑफ चाइना। तो यहाँ पर क्या बोला, चाइना ने बोला कि हम सब एक कंट्रीज़ हैं, चाइना ताइवान एक ही कंट्री है, लेकिन यहाँ पर आप सिस्टम दूसरा ले सकते हो, मतलब वन कंट्री टू सिस्टम अपना सकते हो। यहाँ पर आप अपना लीडर रख सकते हो, सारी चीज़ें अपनी कर सकते हो, लेकिन कंट्री एक मानी जाएगी। ताइवान ने बोला चलो ठीक है, हम लोग इसको मान लेते हैं। तो आपको समझ में आ जाना चाहिए ये जो वन कंट्री टू सिस्टम का कॉन्सेप्ट है ये 1980 में लाया गया था चाइना के थ्रू, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देना है, हांगकांग में भी ऐसे सिस्टम आपको देखने को मिलता है, हांगकांग के अंदर भी चाइना इसी चीज़ को इंप्लीमेंट करता है, ठीक है। उसके बाद आप कह सकते हो ताइवान का जो नाम है वो रिपब्लिक ऑफ चाइना यहाँ पर किया गया है, ये आप देख पाओगे लगातार। फिर उसके बाद ये डिस्प्यूट चलता रहता है, डिस्प्यूट कम कभी खत्म होते नहीं है। अभी यहाँ पर आप देख पाओगे अभी भी जो रिलेशंस है दोनों के काफ़ी हद तक खराब देखने को मिलेंगे। कंट्रीज़ के जो रिलेशंस हैं वो यहाँ पर अब हो जाते हैं ज़्यादा, एक तरीके से 2021 के अंदर अभी जो टाइम चल रहा है अब ज़्यादा उटपटांग हो जाते हैं। अभी क्या हो रहा है ना, जो ताइवान है, ताइवान कुछ अलग यहाँ पर बनने लगता है। ताइवान बनने क्या लगता है, आप कह सकते हो ताइवान, अब ताइवान की बहुत सारी मेंबरशिप आपको देखने को मिल जाएगी। ताइवान आज के टाइम पर लगभग बहुत सारे मेंबर्स का, बहुत सारी जो ग्रुप्स हैं उसका मेंबर आपको देखने को मिलेगा। लगभग 38 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर ताइवान पार्ट है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का ताइवान पार्ट है, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन का पार्ट है, एशियन डेवलपमेंट बैंक का पार्ट है, और भी इसी प्रकार के बहुत सारे ग्रुप्स हैं जहां पर ताइवान एक फुल मेंबरशिप को हासिल करता है। और साथ ही साथ यहाँ पर आज के टाइम पर ताइवान को एज अ सेपरेट कंट्री बहुत सारी एक तरीके से कंट्रीज रिकग्नाइज करने लगी हैं। मतलब कि पंद्रह यूरोपियन कंट्रीज हैं, पंद्रह यूरोपियन कंट्रीज के साथ Australia, Canada, European Union Nations, Japan, New Zealand, ये सब मानते हैं कि ताइवान एक अलग से देश है। तो आप कह सकते हो इससे मिर्ची लगती है चाइना को। चाइना कहता है ये कोई अलग से देश नहीं है, ये हमारा पार्ट है, और इसकी वजह से डिस्प्यूट चलते रहते हैं, ठीक है। आज के टाइम पर क्या है, आज के टाइम पर डिस्प्यूट इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि चाइना अपनी जो ये वन कंट्री टू सिस्टम वाला सिस्टम है इसको भी नहीं मानता है। इसको कहता है कि अब ये भी छोड़ो, ताइवान हमारा पार्ट है। और यहाँ पर चाइना ने बहुत सारे स्टेटमेंट ऑलरेडी दे चुका है कि आने वाले टाइम पर साल 2026 में, साल 2026 से पहले या फिर साल 2026 के थोड़े से बाद तक यहाँ पर हम लोग एक ऐसा मतलब सिनेरियो देख सकते हैं कि जो चाइना है वो पूरी तरह से कब्जा कर ले, इन्वेड कर दे ताइवान के अंदर। तो यहाँ पर ये पूरा सिनेरियो है, आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा। लेकिन आज के टाइम पर चाइना को कंसर्न क्या है, चाइना को कंसर्न आपको देखना है, ठीक है। मेंस का आंसर राइटिंग में आपसे यही पूछा गया है। चाइना को आज के टाइम पर चिंता किस बात की है, चाइना को चिंता इसी बात की है कि आज के टाइम पर ताइवान बहुत सारे मेंबर्स, बहुत सारी जो ऑर्गेनाइजेशन है उनका मेंबर है। साथ ही साथ यहाँ पर दूसरा कंसर्न यह है कि जो ताइवान है उसके रिलेशंस काफ़ी हद तक बढ़ चुके हैं बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ। साथ ही साथ बहुत सारी कंट्रीज़ जो हैं आज के टाइम पर ताइवान को रिकग्नाइज करती हैं एज अ सेपरेट कंट्री, ठीक है। साथ ही साथ चाइना को काउंटर करने के लिए बहुत सारे स्टेप्स उठा चुके हैं। मतलब मतलब चाइना का कंसर्न एक चिंता वाली बात ये तो है ही, दूसरी चिंता वाली बात यह है कि चाइना को काउंटर करने के लिए बहुत सारी बॉडीज़ आ चुकी हैं। चाइना से लड़ने के लिए आपको देखने को मिलेगा हाल ही में एक ग्रुप तैयार हो चुका है ऑकस, ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस का एक ग्रुप तैयार हो चुका है जो कि काउंटर करेगा चाइना को। उसके बाद एक ग्रुप तो पॉपुलर है ही, एक और ग्रुप है वो है क्वाड ग्रुप। क्वाड के अंदर चार कंट्रीज हैं, यूएस, जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया। ये लोग आपस में मिलकर मालाबार एक्सरसाइज कंडक्ट करते हैं। तो चाइना को काउंटर करने के लिए दो ग्रुप्स तैयार हैं, प्लस ताइवान आज के टाइम पर स्ट्रांग होता हुआ नजर आएगा थोड़ा थोड़ा। यहाँ पर आप देख पाओगे इन चीज़ों की वजह से चाइना को आज के टाइम पर टेंशन काफ़ी ज़्यादा हो रही है। तीसरा यहाँ पर इशू ये भी है कि ताइवान को आज के टाइम पर यूएस बहुत सारे हथियार प्रोवाइड करवा रहा है, ताइवान को यूएस सपोर्ट कर रहा है। यहाँ पर आप कह सकते हो ताइवान को harpoon missiles, rocket system, F C F sixteen fighter jet, arm drones, ये सारी चीज़ यहाँ पर प्रोवाइड करवा रखी हैं ता, ताइवान को। और यहाँ पर आप कह सकते हो यूएस चाहता है कि लड़ें ये, ताइवान चाइना दोनों मिलकर लड़ें, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी कि बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है ताइवान को आज के टाइम पर। एक सबसे बड़ी दिक्कत ये भी आपको देखने को मिल जाएगी कि हाँ ताइवान को सपोर्ट मिल रहा है बहुत सारी कंट्रीज़ के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पर चाइना इस चीज़ को भी लेकर टेंशन में है। अगर हम बात करें इंडिया का स्टैंड, देखो इंडिया के अंदर अगर स्टैंड की बात करें तो इंडिया यहाँ पर ताइवान को एक्सेप्ट नहीं करता है। इंडिया यहाँ पर वन चाइना पॉलिसी को एक्सेप्ट करता है, मतलब एक ही चाइना दो सिस्टम, वही वाली चीज़ों को एक्सेप्ट करता है जो कि चाइना मानता है, ठीक है। इंडिया यहाँ पर ताइवान को एज अ सेपरेट कंट्री नहीं मानता है। लेकिन आज के टाइम पर इंडिया और ताइवान के रिलेशंस काफ़ी हद तक ग्रो हो चुके हैं। आपको मालूम होगा हम अपने रिलेशंस, अपने ट्रेड रिलेशंस को बढ़ा रहे हैं। अभी हाल ही में सेमी कंडक्टर चिप को लेकर वो एक ट्रेड पैक्ट साइन हुआ है। उसके बाद यहाँ पर जो ताइवान है हमारा बहुत सारा इन्वेस्टमेंट करने वाला है हमारी कंट्री के अंदर। तो लगातार इंडिया और ताइवान के रिलेशंस आज के टाइम पर ग्रो होते हुए नजर आएंगे, वो चीज़ अलग बात है, ये भी आप लोग को ध्यान रखना है। ओके, आई होप आपको आर्टिकल क्लियर हो चुका है, पूरी हिस्ट्री हमने कवर कर ली है। चाइना ताइवान इशू के लेकर इंडिया का क्या रोल है, जापान का क्या रोल रहा है, इतिहास क्या रहा है, प्लस उसके बाद यहाँ पर हमने ये भी डिस्कस कर लिया है सारी चीज़ें कि यूएस का क्या रोल रहा है। आई होप आपको एक एक चीज़ क्लियर हो चुकी है। नाउ यहाँ पर अब आपके लिए एक क्वेश्चन बन जाता है, वो क्वेश्चन ये तैयार होता है यहाँ पर चाइना ताइवान जो रिलेशनशिप है वो लंबे समय से बेकार हो रहा है, लंबे समय से यहाँ पर दिक्कत में देखने को मिल रहा है। लेकिन आज के टाइम पर चाइना के क्या कंसर्न्स हैं रिगार्डिंग ताइवान, चाइना किस चीज़ को लेकर टेंशन में देखने को मिलेगा, ताइवान क्या स्ट्रॉन्गर हो रहा है, ताइवान को क्या सपोर्ट मिल रहा है, ये चीज़ आप लोगों को मेंशन करनी है। अभी हमने कवर किया है, अपने वर्ड्स में लिखने की कोशिश करना, लगभग आठ से दस पॉइंट्स मेंशन कर देना बहुत है, क्योंकि यहाँ पर हमें सिर्फ और सिर्फ दो सौ से ढाई सौ वर्ड्स के बीच में यहाँ पर आंसर लिखना है। तो इतनी ज़रा कोशिश करना, एक अच्छा सा सटीक आंसर लिखने की कोशिश करना नीचे कॉमेंट सेक्शन में। ओके, आई होप यहाँ पर सभी लोग लिखने की कोशिश करेंगे और उस आंसर को दूसरे लोग भी रिव्यू करते रहेंगे, इससे काफ़ी हद तक लोगों के अंदर भी ओपिनियन बिल्डअप होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और एनवायरनमेंट आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। अभी एक रिपोर्ट आई है कहाँ की, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की। इन्होंने इसकी रिपोर्ट का नाम है state of climate service report 2021। अब यहाँ पर आप देख पाओगे डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है। डाउन टू अर्थ एक one of the most important source है हमारे करंट अफेयर के लिए। तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, ध्यान से सुनना, डब्ल्यू एम ओ रिलीज करता है किसको, state of climate service report को। और इसने 2021 वाली रिपोर्ट को भी रिलीज किया है डब्ल्यू एम ओ ने। इसने फोकस रखा है terrestrial sorry terrestrial water storage के ऊपर। अब ये टेरेस्ट्रियल वाटर स्टोरेज क्या होता है, देखो यहाँ पर जो ये पानी है, टेरेस्ट्रियल वाटर स्टोरेज, यहाँ पर सारा पानी, हमारे जो लैंड पर सारा जो लैंड सरफेस पर पानी है, प्लस सब सरफेस पर पानी है, मतलब जो सरफेस पर आपको पानी देखने को मिलेगा, सॉइल के अंदर नमी देखने को मिलेगी, बर्फ देखने को मिलेगा, आइस देखने को मिलेगा, ग्राउंड वाटर देखने को मिलेगा, जितना भी पानी है सब यहाँ पर टेरेस्ट्रियल वाटर स्टोरेज के अंदर में आता है।
आज के टाइम पर ये टेरेस्ट्रियल वाटर स्टोरेज काफ़ी हद तक खतरे में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे बोला गया वाटर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है मानव के डेवलपमेंट के लिए, मानव के विकास के लिए, लेकिन आज के टाइम पर लगभग 0.5% ही पानी है हमारे अर्थ के ऊपर अवेलेबल जो कि हम यूज़ कर सकते हैं। मतलब इतना ही पानी हम लोग यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पर इतना पानी अवेलेबल है एज अ फ्रेश वाटर, लेकिन बाकी पानी आपको काफ़ी हद तक गंदा देखने को मिलेगा। ठीक है, वाटर रिसोर्सेज जो कि दुनिया भर में है, आज के टाइम पर आप देख पाओगे इसके अंदर काफ़ी हद तक बदलाव देखने को मिला है। और आज के टाइम पर जिस प्रकार से पॉपुलेशन बढ़ रही है, अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, इससे फ्रेश वाटर और ज़्यादा कम होता हुआ नजर आ रहा है, पानी और ज़्यादा गंदा होता हुआ नजर आएगा, पोल्यूशन बढ़ रहा है, प्लस फ्रेश वाटर भी कम हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात बनती हुई नजर आ रही है, ऐसा इस रिपोर्ट ने बताया है। अगर हमने बात करें दुनिया भर का सिनेरियो क्या है, दुनिया भर के अंदर जो पूरा का पूरा पानी है, टेरेस्ट्रियल वाटर स्टोरेज है, वो लगभग पिछले 20 साल के अंदर हर साल एक सेंटीमीटर से गिरता हुआ नजर आया है। तो आप समझ सकते हो हर साल एक सेंटीमीटर से पानी ड्रॉप हो रहा है। ठीक है, जो बिगेस्ट लॉस है वो आपको एंटार्क्टिका और ग्रीनलैंड वाले एरिया में देखने को मिलेगा, यहाँ पर और भी तेजी से पानी कम हुआ है। अब बात करते हैं इंडिया के सिनेरियो की, यहाँ पर इसको आप लोग कोट कर सकते हो अपने मेंस के एग्जामिनेशन में। इंडिया के सिनेरियो में अगर हम बात करें तो ये टेरेस्ट्रियल वाटर स्टोरेज है, ये लगभग तीन सेंटीमीटर हर साल गिरता हुआ नजर आया है। मतलब तीन सेंटीमीटर की स्पीड से तेजी से यहाँ पर पानी गिरता हुआ नजर आ रहा है, ये आप लोग देख पाओगे। और यहाँ पर आने वाले कुछ कुछ एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर ये पानी चार सेंटीमीटर की तेजी से भी कम हुआ है, हर साल चार सेंटीमीटर की आप कह सकते हो, मतलब इतना ज़्यादा डाउन जा रहा है पानी है। अब यहाँ पर इंडिया ने एक तरीके से हाईएस्ट लॉस रिकॉर्ड किया है, मतलब आप कह सकते हो अंटार्कटिका और ग्रीनलैंड को निकाल दे दुनिया भर में, तो उसके बाद इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा ये लॉस देखने को मिलेगा वाटर स्टोरेज का, सबसे ज़्यादा पानी यहाँ पर इंडिया के अंदर ही लॉस हुआ है। ठीक है, इंडिया आज के टाइम पर हॉटस्पॉट बन चुका है जहां पर टेरेस्ट्रियल वाटर लॉस देखने को मिला है, ये जो वाटर है कम हुआ है। ठीक है, और फ्रेश वाटर कम हुआ है और इससे दिक्कत भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। इंडिया के अंदर ऑलरेडी यहाँ पर पानी की बहुत बड़ी दिक्कत देखने को मिलती है। अगर हम बात करें average annual per capita water availability, तो ये कम हो गई है। यहाँ पर आप देख पाओगे साल 2011 के अंदर ये लगभग एटीन, सॉरी, 1816 क्यूबिक मीटर्स हुआ करती थी साल 2001 में। उसके बाद आप कह सकते हो साल 2011 के अंदर ये कम होके 1515 क्यूबिक मीटर्स हो चुकी है। तो वाटर की अवेलेबिलिटी लगातार कम होती हुई नजर आ रही है, ये आप लोग देख सकते हो। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर बोला गया पानी गंदा भी हो रहा है। अब यहाँ पर जो रिवर बेसिन्स है वो हमारी सूख रही है, पानी की कमियाँ देखने को मिल रही हैं। लगभग हमारे पास जो 21 रिवर बेसिन्स हैं इसमें से जो पाँच हैं वो तो आज के टाइम पर एब्सोल्यूट वाटर स्केर्स हो चुकी हैं, मतलब कि उनमें पानी की कमी हो चुकी है। और ये सारी चीज़ें किसने बताई है? ये सारी बताई है फैल्कमैन वाटर स्ट्रेस इंडिकेटर ने। इसने बताया यहाँ पर ये पानी की कमी हो चुकी है। प्लस यहाँ पर और भी वाटर और भी ऐसी रिवर बेसिन्स हैं जहाँ पर वाटर स्ट्रेड वाली सिचुएशन देखने को मिल रही है, मतलब पानी बहुत ज़्यादा डाउन पहुँच चुका है, बहुत ज़्यादा गहराई में पहुँच चुका है।
ये कुछ एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर पानी बिल्कुल खत्म सा नजर आ रहा है, पानी की कमी पड़ चुकी है और बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा डाउन पहुँच चुका है। ये यहाँ पे बताया गया। अगर ऐसा ही चलता रहा तो साल 2050 तक और भी बहुत सारी जो रिवर बेसिन है उसमें भी पानी खत्म हो जाने वाला है, पानी और ज़्यादा डाउन पहुँच जाने वाला है, फ्रेश वाटर खत्म हो जाने वाला है। अगर वाटर नहीं होगा तो इंसान यहाँ पर कैसे जीवित रहेगा, ये एक बहुत बड़ी दिक्कत देखने को मिलने वाली है। ठीक है, ये आप लोगों को ध्यान देना है। अब यहाँ पर आपका क्वेश्चन होगा क्या सरकार कुछ नहीं कर रही है? तो सरकार बहुत सारे अलग अलग स्टेप्स उठा रही है वाटर को लेकर। तो वो स्टेप्स क्या क्या हैं? एक है जल क्रांति अभियान, दूसरा है नेशनल वाटर मिशन, तीसरा है national rural drinking water programme और चौथा है NITI Aayog composite water management index, then उसके बाद जल जीवन मिशन, जल शक्ति अभियान, अटल भूजल योजना। ये सारे इनिशिएटिव्स वो हैं जो कि आज के टाइम पर भारत के अंदर कोशिश कर रहे हैं कि वाटर को लेकर कोई भी क्राइसिस ना क्रिएट हो, वाटर यहाँ पर सभी लोगों के पास अवेलेबल रहे। ओके, तो ये आई होप आपको आर्टिकल समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आर्टिकल आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और इंटरनेशनल रिलेशंस आता है अगेन जीएस पेपर टू के अंदर। यहाँ पे बात हो रही है high ambition coalition for nature and people के बारे में। ये एक ग्रुप है बेसिकली एच ए सी, आप देख पाओगे। यहाँ पर ये ग्रुप क्या है इसके बारे में आपको बताऊंगा। आर्टिकल पीआईबी से लिया गया है। पीआईबी एक one of the most important source है, गवर्नमेंट डायरेक्टली अपना यहाँ पर डेटा पब्लिश करती है। चर्चा में क्यों है? क्योंकि हाल ही में रिसेंटली इंडिया ने यहाँ पर हाई एम्बिशन कोएलिशन को ज्वाइन कर लिया है, एच ए सी ग्रुप को ज्वाइन कर लिया है। और ये जो ग्रुप है ये नेचर और पीपल के लिए काम करता है, मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो कि पोल्यूशन को टैकल करेगा, क्लाइमेट चेंज के ऊपर वर्क करेगा। बिल्कुल सही, वही सिंपल सा टॉपिक आ गया है। नाउ यहाँ पर आप कह सकते हो कि इंडिया ने यहाँ पर जैसे इस ग्रुप को ज्वाइन किया, उसी के साथ ब्रिक्स नेशन के साथ इंडिया पहली कंट्री बन चुका है जिसने इस ग्रुप को ज्वाइन किया है। ब्रिक्स के अंदर पांच कंट्रीज आती हैं, वो कौन कौन सी हैं? Brazil, Russia, India, China, South Africa. इसमें से भारत ऐसी कंट्री बन चुका है, इकलौती कंट्री जिसने यहाँ पर एच ए सी को ज्वाइन किया। नाउ एच ए सी क्या है? ये एक इंटर गवर्नमेंटल ग्रुप है, ध्यान रखना। यहाँ पर मेन काम है कि हम लोग अपने इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट कर सकें, जितनी भी जानवरों की प्रजातियां हैं उनको हम लोग बचा सकें। ये ग्रुप इस चीज़ के ऊपर फोकस रखता है। इस ग्रुप को लॉन्च किया गया था साल 2019 में, आइडिया रखना इसके बारे में। और लॉन्च किसके द्वारा किया गया था? कोस्टा रिका, फ्रांस और ब्रिटेन के द्वारा यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया था। आज के टाइम पर जो को चेयर करता है वो कोस्टा रिका और फ्रांस यहाँ पर इसको को चेयर करता है। और ओशन को चेयर जो बिलोंग करी जाती है वो यहाँ पर यूनाइटेड किंगडम के थ्रू बिलोंग की जाती है। ये एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो। नाउ बात करते हैं इस ग्रुप के एम की। इस ग्रुप का जो मेन मकसद है वो है कि एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट को प्रमोट करना। यहाँ पर दुनिया भर में जितना भी लैंड है, दुनिया भर में जितना भी ओशन है, देखो यहाँ पर ओशन को लेकर, ओशन की प्रोडक्शन को लेकर कौन ध्यान देता है? ओशन की जो प्रोटेक्शन है उसको को चेयर करता है यूके, ये यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो ये एक ऐसा इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो कि मेन काम कर रहा है दुनिया भर की जो लैंड है, दुनिया भर का जो ओशन है उसको हम लोग प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा सकें, उसको बचा सकें। साल दो हज़ार तीस तक का हमने टारगेट रखा है। हमने टारगेट रखा है कि हम लोग जो नेचुरल हैबिटेट है वो कम से कम लॉस हो, हमारी जो एक तरीके से पर्यावरण है हम उसको बचा सकें। प्लस उसके बाद यहाँ पर मेन फोकस रखा गया है हम लोग अपने नेचर के ऊपर, हम अपने इकोलॉजी को थोड़ा सा प्रोटेक्ट कर सकें, हम अपने प्लानट को थोड़ा सा मैनेज कर सकें, वो यहाँ पर फोकस रखा गया है इस बॉडी के द्वारा। तो इस बॉडी के अंदर लगभग आप कह सकते हो सत्तर से भी ज़्यादा कंट्रीज है जो कि मिलकर काम करती हैं। ये सत्तर कंट्रीज लगभग आप कह सकते हो दुनिया भर से बिलोंग करती हैं। North, south, European, Latin American, African, Asian countries सभी यहाँ पर इसकी मेंबर देखने को मिलेंगी, ठीक है। साथ ही साथ आपको ये देखने को मिलेगा इन इस पूरे ग्रुप का और भी बहुत सारे इनिशिएटिव हैं। इस ग्रुप का इनिशिएटिव क्या क्या है, इस ग्रुप का नहीं मतलब आप कह सकते हो इस ग्रुप का मेन काम क्या है वो आपने समझ लिया, एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने का इस ग्रुप का मेन काम है। लेकिन क्या है ना, इसी प्रकार के दुनिया भर में बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं। इनिशिएटिव्स मतलब दुनिया भर में बहुत सारे ऐसे अलग अलग प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं जो कि काम करते हैं हम अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो एक इनिशिएटिव है United Nation climate change conference, उसके बाद एक इनिशिएटिव है conference of party C O P twenty six जिसकी मीटिंग होने वाली है अभी नवंबर में ग्लासगो के अंदर। उसके बाद climate financing, common but differentiated responsibilities, international solar alliance, coalition for disaster resilience infrastructure, ये सारे ऐसे इनिशिएटिव हैं जो कि एक तरीके से काम करते हैं भारत के अंदर। यहाँ पर क्या करते हैं भारत के अंदर, सॉरी भारत के अंदर कह रहा हूँ, दुनिया भर के अंदर क्लाइमेट चेंज को टैकल करते हैं। यानी कि दुनिया भर के अंदर हमारा जो इकोसिस्टम है उसको प्रोटेक्शन देने के लिए यहाँ पर ये सारे इनिशिएटिव काम करते हैं। आपको ध्यान रखना है ये इनिशिएटिव बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, मेन्स एग्जामिनेशन में डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। देन उसके बाद बात करते हैं इंडिया के पास भी कुछ इस प्रकार के इनिशिएटिव हैं। इंडिया भी यहाँ पर एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए अलग अलग इनिशिएटिव चलाता है, जैसे कि national clean air programme, then उसके बाद भारत स्टेज सिक्स एमिशन नॉर्म्स, उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे उजाला स्कीम हो गया, देन उसके बाद national action plan on climate change हो गया। तो ये सारे इनिशिएटिव्स हैं जो कि भारत भी चलाता है, प्लस दुनिया भर में ये सारे इनिशिएटिव्स हैं। तो ये सारे इनिशिएटिव्स का मेन मकसद है हम अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन दे सकें। ओके, आई होप गाइज आप लोगों को ये क्लियर हो चुका होगा। नाउ अब फटाफट करेंगे हम लोग अपने क्विज की प्रैक्टिस में। यहाँ पर आपने अगर वीडियो को अच्छे से सुना है तो आप लोग इन सभी क्वेश्चन का बहुत आराम से जवाब दे सकते हो, बहुत ईजिली तरीके से यहाँ पर जवाब दे सकते हो। बाय द वे इसकी जो आंसर की मैंने प्रोवाइड करवा रखी है, लेकिन आंसर की नहीं देखनी आप लोगों को। यहाँ पर हम लोग अब डिस्कस करते हैं सारे क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन यहाँ पर डैश और डैश, यहाँ पर ये दोनों कंट्रीज हैं जिन्होंने अभी एग्रीमेंट किया है फॉरवर्ड एक्शन प्लान को लेकर। वो कंट्रीज कौन कौन सी है नाम दो नीचे कॉमेंट सेक्शन में। दूसरा क्वेश्चन, युगोस्लाविया टूट कर, यहाँ पर आप कह सकते हो पहले युगोस्लाविया एक बड़ी कंट्री हुआ करता था, टूट कर यहाँ पर ये कितनी कंट्रीज में निकल कर आया है ये आप लोग को बताना है। उसका उन कंट्रीज के नाम भी लिख देना, मैंने अभी आपको बताया था। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पर हमारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर प्लान है, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए अभी यहाँ पर एक आप कह सकते हो कि प्रोग्राम को लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है नीचे कमेंट सेक्शन बताना। इंडिया ने अभी एग्री किया कि इंडिया लगभग 200 मिलियन का line of credit support provide करवाएगा, कुछ डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स लगाएंगे किसी कंट्री के अंदर, मतलब किसी कंट्री को हम लोग इतना यहाँ पर पैसा प्रोवाइड करवाने वाले हैं, वो कंट्री कौन सी है नीचे कमेंट सेक्शन में नाम देना। वर्ल्ड मेंटल हेल्थ यहाँ पर कौन से दिन को ऑब्जर्व किया जाता है, डेट दिखो नीचे कमेंट सेक्शन में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है डैश, मतलब यहाँ पर एक बॉडी का नाम है, वो बॉडी क्या करती है, state of climate service report को उसने रिलीज किया है, इस रिपोर्ट को रिलीज किया है साल दो हज़ार इक्कीस वाली, उस बॉडी का नाम नीचे कमेंट सेक्शन बताना है। हाल ही में एक कंट्री है जिसने high ambition coalition for nature and people को ज्वाइन किया है, उस कंट्री का नाम नीचे कमेंट सेक्शन बताना। इस क्विज को सॉल्व करना है, सारे आंसर नीचे कॉमेंट सेक्शन में लिखने हैं। यहाँ पर देखता हूँ किस प्रकार से आप लोगों ने इस वीडियो को सुना है। ओके, और उसके साथ साथ यहाँ पर मेंस का क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, ये आपको मेंस का क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करना है। यहाँ पर इस वीडियो के अंदर मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों के लिए कंप्लीट पैकेज लेकर आ सकूँ। 40 से 50 मिनट के अंदर यहाँ पर आप लोगों के लिए सारे important article, prelims specific article, mains specific article सबको मैं कवर कर सकूँ। ओके, तो गाइस इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।